हाय दोस्तों, आज की फिल्म बहुत कमाल की है जिसमें एक एलियन लड़की खुलेआम पूरे शहर में घूमने लगती है और उसे बहुत ही जल्दी किसी मर्द के साथ कोपा करने और अपने बच्चे को पैदा करने का जुनून सवार होता है। आइए देखते हैं ये सब कैसे शुरू हुआ और कैसे ख़त्म होगा। इस फिल्म सीरीज़ का सेकंड पार्ट भी है, तो अगर आपको ये फिल्म पसंद आती है और आप सेकंड पार्ट भी देखना चाहते हो तो हमें कमेंट में सेकंड पार्ट लिख दीजिएगा। अगर पचास कमेंट आ जाती हैं तो हम जल्दी ही इस फिल्म का सेकंड पार्ट भी अपलोड कर देंगे। तो मेरे जिगर के टुकड़ों, अगर आपने अभी तक हमारे decoding films चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लो और अगर वीडियो पसंद आए तो आखिरी में इसे लाइक कर दीजिएगा। I love you family, इतना सारा प्यार देने के लिए। movie का नाम है species. movie की स्टार्टिंग में एक आवाज़ हम व्यूअर्स को बताती है कि एलियंस ने हमें एक डी एन ए भेजा था जिसकी मदद से हमने लैब में ह्यूमंस के जैसे दिखने वाली एक लड़की को बनाया था। अब हम एक लड़की को कांच के अंदर बंद देखते हैं जिसका नाम सिल होता है। सिल वही लड़की थी जिसे एलियन के द्वारा भेजे डी एन ए से बनाया गया था। इसका मतलब सिल एक एलियन ही थी जिसे डॉक्टर फिंच ने लैब में बनाया था। सिल केवल तीन महीनों में ही बारह साल की लड़की की तरह दिखने लगती है, मतलब उसकी बॉडी की ग्रोथ बहुत तेज़ी से हो रही थी। पर एक दिन अचानक से सिल के बिहेवियर में चेंजेस आ जाते हैं और डॉक्टर फिंच को पता चल जाता है कि सिल बहुत खतरनाक है। डॉक्टर फिंच अब सिल को मारने का डिसाइड करते हैं। आगे डॉक्टर फिंच सिल के चैम्बर में साइनाइड गैस को रिलीज करा देता है ताकि सिल खत्म हो जाए। डॉक्टर फिंच ऐसा करना तो नहीं चाहते थे, पर सिल सभी के लिए खतरनाक थी। चैम्बर में साइनाइड गैस की वजह से सिल का दम घुटने लगता है और सिल खुद को बचाने के लिए अपने हाथों से चैम्बर का शीशा तोड़ देती है और लैब से बाहर निकल जाती है। फिर सिल पास के ही रेलवे ट्रैक से एक ट्रेन में चढ़ जाती है। डॉक्टर फिंच और उसकी आर्मी के लोग चाहकर भी सिल को नहीं पकड़ पाते क्योंकि सिल बहुत तेज और होशियार होती है। पर फिंच को पता चल जाता है कि सिल इसी ट्रेन से शहर में भाग गई। अगले सीन में हम सिल को देखते हैं जो ट्रेन में एक आदमी को मार डालती है और हम व्यूअर्स को भी समझ आ जाता है कि सिल सच में बहुत खतरनाक है। अगली सुबह सिल एक स्टेशन पर पहुंचती है। सिल वहां उतरकर एक शॉप पर जाती है और देखती है कि लोग पैसे देकर खाना खरीद रहे थे। सिल यहाँ से किसी का बैग और खाना चुरा लेती है और दूसरी ट्रेन के एक केबिन में जाकर बैठ जाती है। सिल खाना खाने लगती है और अचानक उसकी बॉडी पर रिएक्शन होने लगते हैं। उसके फेस और बॉडी से टेंटिकल्स निकलने लगते हैं और सिल एक ककून में बदल जाती है। दूसरी तरफ डॉक्टर फिंच को उस आदमी की डेड बॉडी मिल जाती है जिसे सिल ने सबसे पहले ट्रेन में मारा था। डॉक्टर फिंच को पता चल जाता है कि ये काम सिल का ही है और डॉक्टर फिंच चार लोगों की एक टीम बना लेते हैं। स्मिथ जो कि एक धार्मिक इंसान होता है, स्टीफन जो ह्यूमन साइंस के डॉक्टर होते हैं, लॉरा एक मॉलिक्यूलर बायोलॉजी की डॉक्टर होती है और लास्ट यानी चौथा प्रिस्टन जो कि एक किलर होता है। डॉक्टर फिंच इन चारों को सिल के बारे में बताते हैं कि सिल एक एलियन है जो हमारे पास से भाग गई है और बहुत खतरनाक है। हमें जल्दी से जल्दी पकड़कर सिल को ख़त्म करना होगा, वरना वो जहाँ जाएगी वहाँ बस डेड बॉडी ही डेड बॉडी होगी।
आगे हम सिल से बनी उसी ककून को ट्रेन में देखते हैं और वहाँ एक फीमेल कंडक्टर आती है। सिल अब एक बीस साल की लड़की के रूप में उस ककून से बाहर आती है और उस फीमेल कंडक्टर पर हमला कर देती है। आगे फिंच और उसकी टीम को ट्रेन में एक और लाश मिलती है जो फीमेल कंडक्टर की होती है, मतलब सिल ने उसे भी जान से मार दिया था। डॉक्टर लॉरा ककून देखकर सबको बताती है सिल अब बड़ी हो चुकी है। फीमेल कंडक्टर की बॉडी पर भी उसकी ड्रेस नहीं होती और पर्स से उसकी आईडी और क्रेडिट कार्ड भी गायब होते हैं। और ये सब लोग समझ जाते हैं कि सिल एक फीमेल कंडक्टर बनकर ही ट्रेन से उतरी है। फिंच को पता था कि ये ट्रेन लॉस एंजलिस जा रही थी, मतलब सिल लॉस एंजलिस में गई है। आगे हम सिल को लॉस एंजलिस में देखते हैं जो एक वेडिंग ड्रेस को खरीद लेती है और सिल एक प्रेग्नेंट लेडी को देखती है। सिल अब वेडिंग ड्रेस पहनकर बाहर शहर में जाती है और उसकी नज़र प्रेग्नेंट लेडी और बच्चों पर पड़ती है। इसके बाद सिल एक होटल में रूम लेती है और पेमेंट के लिए सिल उसी फीमेल कंडक्टर के क्रेडिट कार्ड को यूज़ करती है। अब होटल रूम की टीवी में सिल एक रोमांटिक movie देखती है। सिल के मन में भी किसी मर्द के साथ टपाटप करने की फीलिंग आती है और सिल भी प्रेग्नेंट होकर बच्चा पैदा करना चाहती है। आगे सिल किसी मर्द के साथ टपाटप करने के लिए एक क्लब में जाती है और यहाँ दूसरी तरफ डॉक्टर फिंच को भी पता चल जाता है कि उस फीमेल कंडक्टर के क्रेडिट कार्ड का यूज़ एक होटल में हुआ है और फिंच अपनी टीम के साथ होटल में आ जाता है, जहां उसे पता चलता है कि सिल किसी लड़के को ढूंढ रही है ताकि वो प्रेग्नेंट हो पाए। फिंच को भी ये पता चल जाता है कि सिल किस क्लब में गई है और वो अब क्लब के लिए निकल जाते हैं। आगे हम सिल को क्लब में देखते हैं जहां वो एक रॉबी नाम के आदमी से मिलती है और रॉबी सिल को लेकर अपने घर आ जाता है। डॉक्टर फिंच सिल के जाने के बाद अपनी टीम के साथ क्लब पहुंचते हैं जहां उन्हें भी पता चल जाता है कि सिल एक रॉबी नाम के आदमी के साथ गई है। आगे सिल जब रॉबी के साथ टपाटप करने वाली होती है तो उसे अपने सेंसेस से पता चलता है कि रॉबी को डायबिटीज़ है और वो किसी भी बीमारी वाले शरीर के साथ टपाटप करके प्रेग्नेंट नहीं होना चाहती थी, तो सिल रॉबी को टपाटप करने से मना कर देती है। पर रॉबी तो सिल को घर पर चैनी खैनी बनाने के लिए लाया था तो उसे गुस्सा आ जाता है और रॉबी जबरदस्ती सिल के साथ टपाटप करने लगता है। पर सिल अपनी जीभ को रॉबी के सिर के आर पार निकाल देती है और रॉबी वहीं मर जाता है। सिल अब रॉबी की कार लेकर यहाँ से भाग जाती है और डॉक्टर फिंच अपनी टीम के साथ रॉबी के घर आता है जहाँ फिंच को रॉबी की डेड बॉडी मिलती है। डॉक्टर लॉरा को टॉयलेट से यहाँ सिल का पीरियड वाला ब्लड मिल जाता है और वो सबको बताती है कि सिल माँ बन सकती है, इसलिए उसे किसी मर्द की तलाश है। आगे सिल खुद एक सपने में खुद का एलियन वाला रूप देखती है। उठकर सिल सड़क पर चलने लगती है और एक कार उसको पुच्ची दे देती है, I mean टक्कर मार देती है। वहीं एक आदमी आता है और सिल को हॉस्पिटल ले जाता है। सिल का कंधा पूरी तरह से डैमेज हो जाता है पर वो अपने आप ही ठीक होने लगता है। ये देखकर डॉक्टर की आंखें फट जाती हैं और सिल अब उसी आदमी के साथ उसके घर चली जाती है जो सिल को अस्पताल लाया था। यहाँ डॉक्टर फिंच और उनकी टीम को हॉस्पिटल से सिल की एक सी सी टी वी फुटेज मिल जाती है, जहाँ वो जान जाते हैं सिल बड़ी हो चुकी है और अब वो दबा के टपाटप करना चाहती है।
तभी फिंच और उसकी टीम को सिल की लोकेशन मिल जाती है और वो अपनी टीम के साथ सिल को पकड़ने जाते हैं। आगे हॉस्पिटल से फिंच और उसकी टीम को उस आदमी के घर का पता चल जाता है जहां सिल गई हुई थी और वो अब उसे पकड़ने के लिए वहां जाते हैं। सिल ना हो गई, मेरा बॉयफ्रेंड हो गया, पकड़ में ही नहीं आ रहा है। यहाँ सिल स्विमिंग पूल में इस हैंडसम आदमी के साथ टपाटप करने के लिए मौसम बनाती है, पर सिल की किस्मत में वो ही लिखा है जो हम सबकी किस्मत में लिखा है। यहाँ पर डॉक्टर फिंच आ जाते हैं और सिल अपने एलियन वाले फॉर्म में आकर इस आदमी को मारकर यहाँ से चली जाती है। वो बाहर एक औरत की कार में जाती है और उससे हेल्प मांगती है। इस औरत का नाम मर्लिस होता है। मर्लिस उसे अपने घर ले जाती है, पर सिल यहाँ उसे ही बांध देती है। अगले सीन में हम फिंच को देखते हैं और सिल दूर से ही उनकी बातों से समझ रही होती है जो कह रहे थे सिल टपाटप करने के लिए एक मर्द जरूर तलाशेगी। सिल ये सब समझकर एक प्लान बनाती है जो आपको आगे पता चल जाएगा। उसके बाद सिल मर्लिस के घर जाती है और अपना एक अंगूठा काटकर एक बैग में रख देती है, पर सिल का तुरंत एक दूसरा अंगूठा निकल आता है। इसके बाद सिल मर्लिस के अंगूठे को भी काट देती है। आगे सिल मर्लिस को कार में बांधकर कहीं ले जाती है और कार को खाई में गिरा देती है। डॉक्टर फिंच और उनकी टीम भी सिल का पीछा कर रहे थे और सिल कार से निकल जाती है। धमाके से पूरी कार जल जाती है। इतने में ही सिल वहां से भाग जाती है। अब फिंच और उसकी टीम को लगता है कि सिल मर चुकी है और वो जाकर क्लब में पार्टी करते हैं। दूसरी तरफ हम सिल को देखते हैं जो अपने बालों का कलर चेंज कर लेती है और अपना हुलिया पूरा बदल लेती है। सिल अब फिंच और उसकी टीम के पास क्लब में जाती है और ये लोग सिल को पहचान नहीं पाते। सिल डॉक्टर स्टीफन के रूम में चली जाती है और उन्हें सिड्यूस करने लगती है, I mean टपाटप करने का मौसम बनाने लगती है और दोनों एक दूसरे की चैनी खैनी बना देते हैं। लेकिन स्मिथ को पता चल जाता है कि सिल वहीं कहीं है। सिल टपाटप करने के तुरंत बाद प्रेग्नेंट हो जाती है और अपने एलियन फॉर्म में आकर स्टीफन को मार देती है। फिर सिल सबके सामने से अपने एलियन फॉर्म में ही दीवार तोड़कर भाग जाती है और टनल में पहुंच जाती है। फिंच और बाकी लोग भी उसका पीछा कर रहे थे। सिल अपने एलियन फॉर्म में बहुत ताकतवर होती है और वो फिंच पर हमला करके उन्हें मार देती है। आगे फिर सिल एक हाइब्रिड ह्यूमन बच्चे को जन्म देती है और वो बच्चा पैदा होते ही अपनी जीभ से एक चूहे को मारकर खा लेता है, यानी ये बच्चा भी एक एलियन है। और दोस्तों फिल्म यहीं एंड हो जाती है। इस movie की स्टोरी अभी अधूरी है। इस फिल्म सीरीज का दूसरा पार्ट भी है जहां आप आगे की स्टोरी जान पाएंगे। अगर आप उसे देखना चाहते हैं तो हमें कमेंट करके बताएं, हम आपके लिए वो भी अपलोड कर देंगे। अरे कहाँ चले, चुपचाप सब्सक्राइब करो चैनल को। हमें इतना सारा ढेर सारा प्यार देने के लिए thank you, good bye.